Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कॉफ़ी कप रीडिंग। ओके, बहुत दिन के बाद मैं लेके आई हूँ, बहुत सारे रिक्वेस्ट्स आ रहे थे सो मैंने कर दिया। तो यहाँ पे आज का जो टॉपिक है वो है कि आपके लिए इस यूनिवर्स में, इस कायनात में क्या है जो सिर्फ आप ही के लिए है। वो हो सकता है कोई भी मटेरियल प्रॉपर्टीज हो, कुछ भी हो सकता है, वो आपके करियर रिलेटेड हो सकता है, वो आपके पर्सनल लाइफ रिलेटेड हो सकता है, क्योंकि शेप्स अलग-अलग आते हैं और हमें उसी के हिसाब से करना पड़ता है। So as per the procedure I will follow it. So this will be a timeless prediction, gender neutral reading, male female सभी के लिए है। और ये जो कॉफ़ी है, this is not the coffee that we drink every day, this is actually the coffee जो काफ़ी ज़्यादा डार्क है और काफ़ी ज़्यादा इसको बोला जाता है, this is the TURKISH COFFEE। Okay, and definitely ये जो होता है ना, this has called magical properties, इसमें काफ़ी ज़्यादा मैजिकल वे पे ओके इसको यूज़ किया जाता है। सो डेफिनेटली ये डिविनिटी का प्रोसेस जो है ना, डिविनेशन में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, ताकि हमें फॉर्चून टेलिंग में काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो पाए। ठीक है, so this is also one of the method, ये भी एक मेथड है फॉर्चून टेलिंग का। So let's see, let's get started guys. So as per the procedure, अगर आपने पहले देखा होगा कॉफ़ी कप रीडिंग तो आप जानते होंगे, अगर आपने नहीं देखा है तो डेफिनेटली मैं बताना चाहती हूँ। तो थोड़ा सा हम हॉट वाटर यहाँ पे डाल देते हैं and definitely we will mix it. So इसके हिसाब से इसको बाद दो से तीन मिनट तक इन्फ्यूज़ होता है and definitely we will get to know, will get to know the predictions. हम PREDICTIONS देख लेंगे, आपको कंटिन्यूअसली ही दिखाई देगा। Okay, so universe spirit guides and angels please guide me the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लाइफ में, उनके ज़िंदगी में, यूनिवर्स में, इस कायनात में उनके लिए क्या है, सिर्फ उन्हीं के लिए जो बना है। ओके, तो मैं उसको कुछ देर तक इन्फ्यूज़ करने के लिए देती हूँ, आपको कंटिन्यूअसली ही दिखाई देगा। सो, हो चुका है इन्फ्यूजन, हम देख लेते हैं अभी, इसको हम टर्न करेंगे। So let's see.
तो आपने देख लिया है, देखो कितना अच्छा सा शेप आ जाता है। और इसी शेप का आधार पे हम लोग यहाँ पे प्रेडिक्शन करते हैं। So let's see, let's find out. Best of luck to all of you. Okay, थोड़ा सा मैं इसको ऑन कर देती हूँ ताकि मुझे और भी क्लियरली दिखाई दे। Okay, all right, okay, just a second guys. So जिस तरह से मुझे यहाँ पे बिल्कुल नज़र में आ रहा है, यहाँ पे मुझे लग रहा है कि यस uh, बहुत टाइम से यहाँ पे मुझे एक, कैन यू सी दैट, यहाँ पे ना एक मुझे रेप्टाइल जैसे यहाँ पे नज़र में आ रहा है। सो समथिंग स्नेक इज है, तो कुछ लोग यहाँ पे हो सकता है कि maybe snake represents the symbol of you can say medical field also. तो हो सकता है कुछ लोग यहाँ पे मेडिकल एंट्रेंस एग्ज़ाम आप लोग क्लियर कर जाओगे यहाँ पे। कुछ लोग यहाँ पे एक नई ज़िंदगी शुरुआत होने वाला है। कुछ पुराने जो सिचुएशंस थे आपके लाइफ में बिल्कुल चले जाएंगे, क्योंकि स्नैक्स जो होते हैं काफ़ी ज़्यादा शेड करते हैं अपने स्किन को, ठीक है। और आपने देखा होगा मेरा एक टैरो कार्ड का डेक था जहाँ पे वर्ल्ड का कार्ड था और उसके नीचे पूरी तरह से एक स्नेक था बहुत बड़ा। उसका मतलब है क्या, किसी के मतलब चंगुल से, ठीक है, किसी के चंगुल से भी आज़ाद होना, अपनी ज़िंदगी को आज़ादी के साथ जीना, इंडिपेंडेंट वे पे काफ़ी ज़्यादा खुश रहना अपने लाइफ में, ओके। अपने जो डिज़ायर्स है, आपके जो एम्बिशन है, एम है, टारगेट है, उसको फुलफिल करना, अपने लाइफ को बहुत अच्छे से बैलेंस कर पाना। So these are all represented यहाँ पे जो स्ट्रक्चर्स मुझे यहाँ पे दिख रहा है काफ़ी ज़्यादा। अगर आपको दिख रहा होगा, आप, आप देखो एक एक पर्सन को एक एक तरह का दिखता है, because this is all about the psychology, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे एक एरो दिखाई दे रहा है इन द अप डायरेक्शन, यहाँ पे पूरी तरह से एक एरो आ चुका है। तो यहाँ पे आपके लाइफ में जब भी ग्रोथ होगा this will be steady upwards, ठीक है। हो सकता है कुछ लोग यहाँ पे शेयर्स या इन्वेस्टमेंट्स बहुत ज़्यादा आप लोग करते हो तो उसका जो आपको फ़ायदा मिलेगा ना, इट विल बी अपवर्ड। शायद आपने बहुत ज़्यादा रिस्क लिया है, पहले शायद, शायद पैरेलल चल रहा था, इतना ज़्यादा आप प्रॉफिट नहीं देख पा रहे थे, शायद अपने बिजनेस पे हो, ठीक है, अपने करियर पे हो, लेकिन देखो आपका करियर कहाँ जा रहा है। आपके जो प्रोफेशन है, मुझे दिख रहा है यहाँ पे प्रोफेशन ही इंडिकेट हो रहा है, या आपके लव लाइफ रिलेशनशिप में ना हमेशा मुझे दिख रहा है कि अभी उसको नेक्स्ट लेवल तक, मतलब एरो मतलब क्या ऊपर जा रहा है ना, तो नेक्स्ट लेवल तक वो डेफिनेटली जाएगा। और यहाँ पे जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है बिल्कुल कि देर इज़ अ वे, यहाँ पे जो रास्ता है तो मुझे दिख रहा है कि एक रास्ता जो है ना, हो सकता है bifurcated it is into two division. हो सकता है कि आपके पास दो रास्ते हो और दोनों में से हो सकता है दो ऑप्शंस हो और दोनों में से आपको सिलेक्ट करना पड़े। यहाँ पे मुझे एक स्पिरिचुअल क्रॉस और एस का भी दिखाई दे रहा है। Can you see a small S? हो सकता है किसी का नाम का शुरुआत एस से हो या एस मतलब सन भी हो सकता है, सूरज देवता का स्पेशल कृपा होगा आपके ऊपर। और देखते हैं यू यहाँ पे आ रहा है, you letter यहाँ पे है। Okay, so I do find यहाँ पे यस, यहाँ पे एक ईगल भी दिखाई दे रहा है। सो डेफिनेटली मुझे लग रहा है कि ईगल जिस तरह से बहुत ऊंचा उड़ता है, ठीक है, वो काफ़ी ज़्यादा इंडिपेंडेंट होता है, काफ़ी सारे बर्ड्स से अलग होते हैं, ठीक है, क्योंकि उसका नेचर हमेशा होता है कि टू फ्लाई हाई। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है आपके जो ड्रीम्स थे, ठीक है, एक दिन इस तरह का पोजीशन को अचीव करना, इस तरह का रिलेशनशिप को अपने लाइफ में मैनिफेस्ट करना, ठीक है, ये सारे स्टडीज़ को कंप्लीट कर लेना, कुछ न्यू कोर्सेज को स्टार्ट करना, कुछ new you can say that कुछ न्यू बिजनेस को स्टार्ट करना, कुछ नए तरीके से, ठीक है, अपने बिजनेस को आगे बढ़ाना। हो सकता है कि आप ऑलरेडी बिजनेस कर रहे हो, लेकिन कुछ आप न्यू डिवीजन क्रिएट कर रहे हो, ठीक है, कुछ न्यू प्रोडक्ट आपको करना है, ठीक है, कुछ नया विषय में आपको पढ़ाई करना है, कुछ न्यू रिसर्च आपको करना है। So all this things are coming up in a positive way, ठीक है। और दूसरा जो चीज़ है, मुझे लग रहा है कुछ लोग यहाँ पे फ्लाई भी करने वाले हो टू डिफरेंट डेस्टिनेशन। हो सकता है कि बहुत ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस आप ट्रैवल कर रहे हो, मे बी बाई फ्लाइट, हो सकता है किसी कंट्री में आप जा रहे हो, वहाँ का जो तौर तरीका है आप सीख रहे हो, वहाँ का कल्चर से वाकिफ़ हो रहे हो। आपका जो दुनिया है, द वर्ल्ड मतलब क्या है, आपका जो कॉन्टैक्ट्स है वो लेवल बढ़ रहा है, आपका फेम बढ़ रहा है, रिकॉग्निशन बढ़ रहा है। कुछ लोग यहाँ पे सेटलमेंट के लिए सोच रहे हो, तो अभी तक आप लोग सेटल नहीं हो पाए अपने लाइफ में या करियर में, so definitely settlement is there for you. यहाँ पे जो मुझे बिल्कुल महसूस हो रहा है, all the things have come in a positive way. यहाँ पे कुछ चीज़ था जिसका यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो बहुत ज़्यादा चुनौती का सामना आपको करना पड़ा था एक समय पे। आपको लग रहा था कि जीवन में जहाँ पे भी आप ट्राई कर रहे हो वहाँ से आपको नेगेटिव रिस्पॉन्स आ रहा है, बट धीरे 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 वो सारे सिचुएशंस, ठीक है, गायब होते रहेंगे। और यहाँ पे देख रहे हो ये पर्सन, देखो this person is walking and meeting a new person, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देख रहे हो इस चीज़ को, दिस इज अ पर्सन, अगर आप इमेजिन करो this is a shape of a man और अ वुमेन, और वो किसी और के साथ बातचीत कर रहा है। So maybe you meet a new friend, okay, new partner, या हो सकता है कोई new you can say guidance आप रिसीव कर रहे हो, ठीक है, और उस, उसी गाइडेंस से आप अपने ज़िंदगी में आगे चल पा रहे हो, ठीक है। All right what is coming let me see यहाँ पे तो बार बार स्वास्तिक चिन्ह भी आया है, यहाँ पे होली क्रॉस भी आया है तो काफ़ी ज़्यादा शुभ आया है आज रीडिंग में। ऑल राइट ओके और देखते हैं कि क्या आ रहा है यहाँ पे। और मुझे लग रहा है छोटी सी एक बच्ची है जिसके पीछे चोटी लगा हुआ है मतलब कुछ तो इस तरह से गर्ल चाइल्ड है यहाँ पे, उससे रिलेट कुछ हो सकता है। ओके तो कोई आपसे मुझे लग रहा है मदद मांगने के लिए ज़रूर आएँगे यहाँ पे। हो सकता है कि आप इस तरह से लोगों को मदद ज़रूर करोगे और उससे आपका पॉपुलैरिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा। किसी भी वे पे आप मदद कर कर रहे हो maybe through the form of teaching giving guidance या हो सकता है कि किसी को फाइनेंशियल हेल्प कर रहे हो और वो लोग आपके पास आ रहे हैं। हो सकता है कि आप इन फ्यूचर फाइनेंशियल एडवाइज़र भी बनो, जो लोग फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज से जा रहे हैं लोन है जिनके सर पे, ठीक है, बहुत ज़्यादा लोगों को आप ना सही राह दिखा रहे हो ताकि वो अपने मकसद पे ज़रूर पहुँचे। आप शायद उनको हेल्प भी कर रहे हो थ्रू फाइनेंशियल हेल्प भी कर रहे हो so something is there all right और देख लेते हैं। यहाँ पे कुछ आ, यहाँ पे ब्रांचेस ऑफ़ अ ट्री यहाँ पे देखो दिस तरह का फर्न ट्री यहाँ पे आ रहा है so maybe during the winter season ठीक है सम आ, हो सकता है कि आ, सर्दी के समय पे ठीक है आपके लिए जो है ना काफ़ी ज़्यादा खुशखबरी और ग्रोथ और प्रॉस्पेरिटी यहाँ पे आए। यहाँ पे किसी का अच्छा यहाँ पे बहुत ज़्यादा मुझे लग रहा है ना यहाँ पे माँ काली का जिस तरह से मूर्ति मुझे लगा, ठीक है I I did feel like माँ काली का यहाँ पे मूर्ति यहाँ पे आ रहा है यू कैन सी दैट तो उनका एक स्पेशल कृपा आपके लाइफ के ऊपर ज़रूर होगा। बार बार मुझे दिख रहा है बहुत सारे लोग ना इस कप में ना जिस तरह से चल रहे हैं सम पीपल आर वॉकिंग तो कुछ लोग कुछ इस तरह से मुझे चैनलाइज हो रहा है मैसेजेस पास्ट लाइफ से बहुत लोग आपके लाइफ में फिर से एंट्री करने वाले हैं। Maybe special someone okay you will meet from the past life not from this life from the past life अभी तो इस लाइफ में तो मीट करोगे ही आप बट सोचो कि आप किसी के साथ बिजनेस पार्टनरशिप कर रहे हो या किसी किसी को डेफिनेटली कोई आपका सोलमेट से आप मीट कर रहे हो तो वो शायद इस इस मतलब सिर्फ इसी दुनिया से कनेक्टेड नहीं है। पास्ट का जो जन्म है ना उससे भी मुझे लग रहा है कनेक्टेड है, इसलिए आप कुछ डीपली उनके साथ रिलेशनशिप को मतलब आप फील कर पाओगे। आपको लगेगा कि ये फ्रेंड जो है, सपोज अपने फ्रेंड से मीट किया, आपको लगेगा ये मेरे लिए इतना कुछ बिना स्वार्थ का किस लिए कर रहे हैं। और अगर आपके कोई और भी क्लोज फ्रेंड हुए, इंटीमेट हुए आप उनसे, तो आपको लगेगा इस पर्सन से हम मैं क्यों इंटीमेट इतना ज़्यादा हो पाया या हो पाई, because they are all people who are connected to your past birth. ठीक है, यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स का एनर्जी का काफ़ी ज़्यादा चांसेस यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है। ओके, So I do feel like जिनके ऊपर आपने बहुत ज़्यादा ट्रस्ट किया था, शायद उन्होंने आपका ट्रस्ट बहुत बुरी तरह से तोड़ दिया, बट उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा आपको लाइफ में जाके, आगे जाके बहुत ज़्यादा रिलेशनशिप्स आपको इस तरह का मिलेंगे, ठीक है, जहाँ पे हो सकता है कि आप लोगों के ऊपर ट्रस्ट करना ही बंद कर दे रहे हो, लेकिन इस इस तरह से मत करना। यूनिवर्स बोल रहे हैं कि कुछ स्पेसिफिक लोग आपके लाइफ में आएंगे जो आपको मदद करने के लिए आएंगे, एंड डेफिनेटली आपको मदद भी मिलेगा, and you will find a true partner also within them. All right, और देखते हैं कुछ लोग यहाँ पे मुझे लग रहा है डीप सेक्सुअल इंटीमेट कनेक्शंस आपके लिए बिल्ड हो रहे हैं। Okay, I can find two of swords energy, जहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन आपको अभी भी है कि लाइफ में आपको क्लैरिटी नहीं मिल रहा है, आगे जाके क्या होगा। So there is there. Okay, कुछ लोग हैं यहाँ पे हो सकता है कि वो have develop the good habits, okay, and definitely उसको आप यूटिलाइज कर रहे हो। मॉर्निंग पे उठना, ठीक है, सुबह सुबह उठ के अच्छा सा ब्रेकफास्ट करना, ठीक है, हेल्दी खाना, ओके, रूटीन एक्सरसाइजेस को फॉलो करना, इस तरह का आपका हेल्दी ईटिंग, वॉकिंग, इस तरह से आप कर रहे हो। शायद आप प्रीवियसली इतना हैबिट्स आपका नहीं था, तो डेफिनेटली न्यू लाइफस्टाइल आप डेफिनेटली मैनिफेस्ट कर रहे हो। और जब हम न्यू लाइफस्टाइल को मैनिफेस्ट करते हैं जो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है, तो हम हमारे लाइफ में जो चाहिए ना वो हमें मिल जाता है। Okay, I can see someone is hiding behind the bush. कुछ लोग यहाँ पे आपसे छुप छुपा रहे हैं, अपना इमोशंस को दिखाना नहीं चाहते हैं। So leave it to them, okay. जब समय आएगा तो आपको सब कुछ पता चल जाएगा, आप वाकिफ़ हो जाओगे। यहाँ पे ट्रैवलिंग काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व है, तो यूनिवर्स में मुझे लग रहा है आपके लिए ये तो ज़रूर बनाया है कि काफ़ी ज़्यादा आप इधर से उधर माइग्रेट करना, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे बार बार हॉर्सेस का एनर्जी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। बाय वे बाय रोड हो सकता है, हो सकता है एक ही शहर में आप रहते हो, लेकिन ट्रैवल आप एक ही शहर के अंदर बहुत ज़्यादा कर सकते हो। इसी तरह का भी जॉब हो सकता है आपका। फाइव नंबर यहाँ पे इम्पोर्टेंट है, एस बार बार दिख रहा है। So of course I do find that Saturday can be the day which is very important for you. हो सकता है सैटरडे के दिन आप अपने आपका जन्म हुआ था, या सैटर्न आपके लाइफ में शनि देव का बहुत ज़्यादा आपके लाइफ में काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट, या शनि का साइकिल से आप गुजर रहे हो, it can also happen like that. तो थोड़ा सा डिले आपको शायद महसूस हो रहा है। सैटर्न जो होता है the number planet, okay, that number eight is there, so eight is always related to our destiny number. और uh, जो एट होते हैं ना, सो डेफिनेटली आपको फॉरेन सेटलमेंट में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलता है, ठीक है। तो उस तरह से मुझे दिख रहा है, इसलिए इतना ज़्यादा सैटर्न आ रहा था। तो यहाँ पे बार बार मुझे ये भी दिख रहा है, फी वी लेटर यहाँ पे, एक्स लेटर यहाँ पे है।
Okay, C letter यहाँ पे है। Alright, so this is all the messages that I am receiving. Now let me see through that uh, oracle card से हम देख लेते हैं guys. So universe, spirit guides and angels, please guide me the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लाइफ में यूनिवर्स में उनके लिए क्या लिखा है, इस यूनिवर्स में उनके लिए क्या लिखा गया है। वाओ, ब्लॉसमिंग अबंडेंस, देखो फूल खिल रहे हैं। देखिए यहाँ पे guitar, music, cakes, so definitely celebration जो आप चाहते थे। Three three is also the number for constant change, तो आपके लिए चेंजेस डेफिनेटली है। ओके, नेक्स्ट इज रेजिलियंस। बहुत ज़्यादा ऑब्स्टिकल्स मैंने आपको बताया था, आपने देख लिया, बहुत ज़्यादा बर्डन्स आपने कैरी कर ली। यहाँ पे भी ट्वेंटी वन है द नंबर थ्री, तो यहाँ पे भी जो भी आ, आपने ऑब्स्टिकल्स झेले या बर्डन आपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लिया है, उसका फल आपको ज़रूर मिलने वाला है। ओके, बाउंड्रीज, तो मुझे लग रहा है twelve again number the three. Okay, so यहाँ पे मुझे लग रहा है कि बहुत आपने एक्सपीरियंसेस गैदर किया, उसके वजह से ना आप अपना जो लेवल है उसको आप जानते हो, एंड डेफिनेटली मुझे लग रहा है आप अपने लेवल से काफ़ी ज़्यादा वाकिफ़ होंगे, एंड डेफिनेटली आप, आपका जो ये जो ये जो लेवल है, ये जो बाउंड्री है, लोग इजीली आपका जो ट्रस्ट ब्रेक कर देते थे, लेकिन एक्सपीरियंसेस के वजह से, ठीक है, आपका ट्रस्ट नहीं तोड़ पाएंगे और आपके साथ कुछ भी गलत नहीं होगा। और यहाँ पे बॉटम ऑफ द डेक काफ़ी ज़्यादा साफ है यहाँ पे। It's a beginning, I told you ना, changes, new, okay, life, okay, new lifestyle आपके लिए वेट कर रहा है, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि फर्न ट्री मुझे वहाँ पे दिखाई दे रहा था, तो यहाँ पे भी फर्न ट्री है। फर्न ट्री एक तरह का पेड़ होता है जो विंटर सीजन में काफ़ी ज़्यादा उसका अहमियत होता है, ठीक है। सो दिस इज, या विंटर कंट्रीज में काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है, तो इट्स वेरी लकी हो। यहाँ पे देखो एक न्यू गेट है, ओके, एक दरवाज़ा, एक नई लाइफस्टाइल, एक न्यू दुनिया, ठीक है, new world is waiting for you. तो आपको सिर्फ इस गेट से अंदर जाना है और एक्सप्लोर करना है, ओके। ये जो दुनिया है, आप इस दुनिया में हो, बट ये दुनिया आप ही के लिए है, जो ग्रीनरी है, again green represents the heart chakra. So new love life also is coming to you. So beginning मतलब शुरुआत, फिर से एक न्यू चैप्टर आपके लाइफ में एडिट होने जा रहा है, okay. So this is all about today's reading, guys. I hope you love it, and if you love, please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness. Thank you guys.